Hello friends, welcome to my channel. आज का टॉपिक है Teachers बच्चों की डायरी में notes kese likhe, Remarks kese likhe, क्या लिखें, ये मैं इस video में आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स video पूरा देखना। So many ideas I will tell you. तो चलिए शुरू करते हैं। Enthusiastic learner who seems to enjoy school. जो आपका बच्चा है वो सीखने के लिए बहुत उत्साहित रहता है और स्कूल को एंजॉय करता है। ये टीचर बोल रही है या फिर Report Card में लिख रही है। Shows enthusiasm for classroom activities. आपका जो बच्चा है, आप कहना चाहते हैं कि क्लासरूम एक्टिविटी करने के लिए उसमें बहुत उत्साह रहता है, यह दिखता है उसकी एक्टिविटी में, ये भी आप लिख सकते हैं। Is committed to doing her best. आपका जो बच्चा है वो अपना बेस्ट देना चाहता है या चाहती है, कोई भी वर्क उसको असाइन होता है तो वो बेस्ट देना चाहता है आपका बच्चा। नेक्स्ट है seeks new challenges and takes responsibility for learning. आप कहना चाहते हैं कि जो आपका बच्चा है वो हमेशा न्यू चैलेंजेस लेता है और सीखने के लिए वो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेता है। नेक्स्ट है cooperate consistently with the teacher and other students. यहाँ पर टीचर कहना चाहती है या फिर लिखना चाहती है कि आपका बच्चा जो है वो Teachers के साथ बहुत अच्छा बिहेव करता है और बच्चों के साथ भी बहुत अच्छा बिहेव करता है और क्लास में जो है वो कोऑपरेट करके चलता है सबके साथ। नेक्स्ट है is courteous, courteous यानी विनम्र, and shows good manners in the classroom. आप कहना चाहते हैं कि जो आपका बच्चा है वो बहुत विनम्र है और क्लास में अच्छा आचरण रखता है। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जो आपका बच्चा है वो फुल ऑफ मैनर्स है। नेक्स्ट है follow classroom rules and conducts themselves with maturity. यानी कि आपका बच्चा जो है वो क्लासरूम के रूल्स को फॉलो करता है और बड़प्पन के साथ उनका संचालन करता है, बड़ों के जैसे वो उन्हें हैंडल करता है, बहुत ही अच्छे से रूल्स को फॉलो करता है, ये भी आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट है is kind and helpful to everyone in the classroom. Teacher कहना चाहती है यहाँ पर कि आपका बच्चा जो है वो बहुत दयालु है, काइंड यानी दयालु, और क्लासरूम में सभी की मदद करता है, सभी की हेल्प करता है। नेक्स्ट है sets an example of excellence in behaviour and cooperation. यानी कि जो आपका बच्चा है उसका व्यवहार एग्जाम्पल की तरह लेते हैं सब लोग। नेक्स्ट है Shows respect for teachers and peers. Peers यानी उसके एज ग्रुप के, यानी साथी उसके क्लास के। यानी आप कहना चाहते हैं कि जो आपका बच्चा है वो Teachers की रिस्पेक्ट करता है और अपनी एज ग्रुप के बच्चों के साथ भी उसका अच्छा रिश्ता है। नेक्स्ट है your child comes to school each day and prepare to work hard. Teacher यहाँ पर कहना चाहती है कि जो आपका बच्चा है वो रोज़ स्कूल आता है और मेहनत करने के लिए तैयार रहता है, पढ़ाई करने के लिए तैयार रहता है, जो भी उसको क्लास में पढ़ाया जाता है वो उसके लिए तैयार रहता है। नेक्स्ट है your child has fantastic work ethic and is a role model in the classroom. Teacher यहाँ पर कहना चाहती है कि जो आपका बच्चा है वो बहुत सोच समझ कर काम करता है और वह रोल मॉडल है क्लास के लिए, उसको सब अपना आइडल मानते हैं। एथिक यानी आचार विचार। नेक्स्ट है I appreciate your child dedication to their studies in my class. यहाँ पर टीचर कहना चाहती है कि मैं आपके बच्चे की बहुत प्रशंसा करती हूँ उसकी पढ़ाई के प्रति निष्ठा देखकर। I love that your child does their every single day. मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आपका बच्चा रोज़ कुछ ना कुछ अच्छा करता है। नेक्स्ट है your child has come so far in English and maths. Teacher यहाँ पर कहना चाहती है कि आपका बच्चा जो है वो इंग्लिश और मैथ्स में बहुत अच्छा कर रहा है। नेक्स्ट है treats school property and the belongings of others with care and respect. Teacher कहना चाहती है जो आपका बच्चा है वो स्कूल के सामान की बहुत रिस्पेक्ट करता है और क्लास में जो बच्चों का सामान भी होता है और सामान भी होता है उसकी केयर और रिस्पेक्ट करता है। नेक्स्ट है is honest and trustworthy in dealings with others. Teacher कहना चाहती है जो आपका बच्चा है वो बहुत ईमानदार है और विश्वास पात्र है, उस पर विश्वास किया जा सकता है जब वह दूसरों को डील करता है, दूसरों को समझाता है। नेक्स्ट है displays good citizenship by assisting other students. यहाँ पर टीचर कहना चाहती है कि जो आपका बच्चा है वो दूसरे बच्चों की हेल्प करता है, इससे यह दिखाई देता है या जाहिर होता है कि वह एक अच्छा नागरिक है। नेक्स्ट है फेथफुली परफॉर्म्स क्लासरूम टास्क। यहाँ पर आप कहना चाहते हैं कि जो आपका बच्चा है वो बहुत ईमानदारी के साथ जो है क्लासरूम टास्क पूरा करता है, कोई भी एक्टिविटी उसे दी जाती है वो बहुत उसे ईमानदारी के साथ निभाता है। नेक्स्ट है has a well developed sense of humour, यानी कि जो आपके बच्चे की हंसी मजाक की आदत है वो बहुत अच्छी है।
अच्छे से करता है वो उसको। नेक्स्ट है provides background knowledge about topics of particular interest to him, यानी कि जो आपका बच्चा है उसे पहले से ही सब्जेक्ट की नॉलेज होती है, जो भी उसे टॉपिक दिया जाता है उसे थोड़ा सा क्लियर होता है, मतलब सब्जेक्ट के बारे में उसे नॉलेज होती है। नेक्स्ट है has an impressive understanding and depth of knowledge about his her interest, यानी कि जो आपका बच्चा है उसे जिस भी चीज़ में इंटरेस्ट है उसमें उसे बहुत अच्छी समझ है, अच्छे से समझता है, डीप नॉलेज है उसके बारे में। नेक्स्ट है enjoys sharing his her musical talent with the class, यानी कि जो आपका बच्चा है उसका जो भी म्यूज़िकल टैलेंट है गाने बजाने का, वह बहुत अच्छे से इंजॉय करता है और बच्चों के साथ शेयर भी करता है। नेक्स्ट है इज़ अ गिफ्टेड परफॉर्मर, यानी कि जो आपका बच्चे का टैलेंट है वो बाय बर्थ मिला है उसे। नेक्स्ट है रीड्स एक्सटेंसिवली फॉर इंजॉयमेंट, कभी-कभी वह विस्तृत पढ़ने लगता है लेकिन सिर्फ इंजॉयमेंट के लिए पढ़ता है। नेक्स्ट है welcomes leadership roles in groups, यानी कि जो आपका बच्चा है वो लीडरशिप रोल करने में भी आगे रहता है। नेक्स्ट है shows fairness in distributing group task, यानी कि जब भी क्लास में कोई टास्क दिया जाता है तो उन्हें निष्पक्ष तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करता है। नेक्स्ट है is sensitive to the thoughts and opinions of others in the group, यानी कि जो आपका बच्चा है ग्रुप में जो भी विचार होते हैं और बच्चों के, उनको लेकर वो बहुत सेंसिटिव होता है। नेक्स्ट है encourages other childrens of the group, यानी कि जो बच्चा है आपका वो ग्रुप में और बच्चों को इनकरेज करता है। नेक्स्ट है is well prepared for class each day. Teachers कहना चाहती है कि जो आपका बच्चा है वो हर दिन अच्छे से तैयारी के साथ आता है स्कूल में पढ़ने के लिए। नेक्स्ट है works at an appropriate pace neither too quickly nor slowly. Teacher कहना चाहती है आपका बच्चा जो है उसके काम करने की गति जो है वो बहुत सही है, ना ही बहुत जल्दी जल्दी काम करता है और ना ही बहुत धीरे धीरे, वह अपने काम को बहुत ही सही गति से करता है। नेक्स्ट है arrives on time for school every day. आपका बच्चा हर दिन समय पर स्कूल आता है, समय पर स्कूल पहुंचता है। नेक्स्ट है uses class time wisely. Class के टाइम को आपका बच्चा बहुत ही बुद्धिमत्ता के साथ यूज़ करता है, वाइजली यानी बुद्धिमत्ता। नेक्स्ट है tackles classroom assignments, task and group work in an organised manner. जो भी क्लास में assignment, task and group work मिलता है उसे, वह बहुत अच्छे से उसे पूरा करता है। नेक्स्ट है is well liked by classmates and teachers.
उसके Teachers और क्लासमेट्स उसे काफ़ी पसंद करते हैं। नेक्स्ट है makes friends quickly in the classroom. वह दोस्त बहुत जल्दी बना लेता है अपने क्लास में। नेक्स्ट है takes an active role in discussion. जब भी ग्रुप डिस्कस होता है क्लास में तो उनमें वह एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है। नेक्स्ट है ask for clarification when needed. जब भी उसे कुछ पूछना होता है, कोई बात को समझना होता है तो वो उसे ज़रूर पूछता है। नेक्स्ट है readily grasp new concepts and ideas. Grasp यानी ग्रहण करना। जो भी नई चीज़ें बताई जाती हैं क्लास में, न्यू आइडिया, न्यू कॉन्सेप्ट, उन्हें वह अच्छे से ग्रहण करता है। नेक्स्ट है is honest and hard working child, यानी कि आपका बच्चा बहुत ईमानदार और मेहनती बच्चा है, टीचर कहना चाहती है। Listens attentively to the responses of others, यानी कि जो भी प्रतिक्रिया होती है दूसरों की क्लास में उसको बच्चा जो है वो बहुत ध्यान से सुनता है। Is a self motivated child, जो आपका बच्चा है वो अंदर से ही मोटिवेट है, उसको बाहर के मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है। फॉलोज डायरेक्शंस, आपका बच्चा डायरेक्शन फॉलो करता है। नेक्स्ट है वर्क इंडिपेंडेंटली, यानी आपका बच्चा अकेले में भी काम अच्छे से कर सकता है। नेक्स्ट है completes assignments in the time allotted. जितना टाइम दिया जाता है कोई भी काम को करने के लिए उतने समय में ही काम को पूरा करके दे देता है। सो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप अपनी राय कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा हो तो फ्रेंड्स प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you for watching my video.